हेलो दोस्तों, मैं Sujeet Kumar IPT Excel school से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस वीडियो tutorial में, जहां आप सीखते हैं complete advance Excel. Power query की हमारी क्लास में हम अभी तक बात कर चुके हैं मैथमेटिकल कैलकुलेशन। हमने बताया था कि जो मैथमेटिकल ऑपरेटर होते हैं, प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई, पावर, ये जो हम कैसे इस्तेमाल करेंगे हम लास्ट वीडियो में देखें। आज हम बात करेंगे लॉजिकल ऑपरेटर, जो हमारा लॉजिकल ऑपरेटर है उसको कैसे इस्तेमाल करेंगे। लॉजिकल ऑपरेटर मतलब greater than, less than, between, not equal to, ऐसे जो हमारे ऑपरेटर्स है कैसे इस्तेमाल करेंगे। जैसे मैंने अभी भी एक data लोड कर रखा है, ये इसमें क्या है, क्वांटिटी दिख रहा है आपको। मैं चाहता हूँ जो क्वांटिटी जो है अगर ग्रेटर देन 50 है, मुझे बस चेक करना है, जस्ट चेक करना है कि कौन कौन सी क्वांटिटी ग्रेटर देन 50 है। तो हमें यहाँ कस्टम ऐड कॉलम के अंदर कस्टम कॉलम पे जाना है। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्यू ग्रेटर देन 50, हेडिंग कुछ भी दे सकते हैं। और यहाँ पे हम जस्ट यहाँ से क्वांटिटी को लिया और ग्रेटर देन 50 का सिंबल दे दिया। अब यहाँ ग्रेटर देन करेंगे तो रिजल्ट जस्ट ट्रू फॉल्स में आएगा। आप देख लीजिए, मैं ओके कर देता हूँ। यहाँ देखिए रिजल्ट आपका ट्रू फॉल्स में आया। अब इसमें बाकी कंडीशन जो है आप यहाँ दे सकते हैं, जैसे कि मुझे लेस देन देना है तो लेस देन दे के एंटर मारिए, देखिए लेस देन का रिजल्ट आ गया। अब मुझे अगर ग्रेटर देन देना है, यहाँ पे ग्रेटर देन देना है तो ग्रेटर देन इक्वल टू देना है तो greater than equal, less than equal to देना है, तो यहाँ पे अपने हिसाब से दे सकते हैं। सॉरी, यहाँ पे 50 छूट गया, 50 आ गया। तो इस तरह की चीज़ें आप कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम है कि मुझे अपना खुद का रिजल्ट चाहिए, क्योंकि मैंने भी जो लॉजिकल ऑपरेटर लगाया उसमें रिजल्ट जस्ट ट्रू फॉल्स में आया। किसमें आया? जस्ट ट्रू फॉल्स, आप देख पा रहे हैं। लेकिन मुझे ट्रू फॉल्स नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि भाई इसमें कुछ देना है, जैसे कि इंसेंटिव मुझे देना है कि क्वांटिटी अगर ग्रेटर देन 50 हुआ तो इंसेंटिव आपका टेन रुपीज़ पर पीस, मतलब क्वांटिटी से टेन रुपीज़ मल्टीप्लाई होकर रिजल्ट आ जाएगा। तो मैं यहाँ से जो ऐड किया हुआ कॉलम था उसको यहाँ से रिमूव कर दिया हूँ। फिर दोबारा मैं कस्टम कॉलम पे गया और यहाँ हमने लिखा आई एन सी इंसेंटिव, और यहाँ पे हमें इफ स्टेटमेंट देना है। तो if statement just VBA programming में या टैबलो में हम देते हैं उसी तरह से देना होता है यहाँ पे कि इफ, अब यहाँ से क्वांटिटी को सिलेक्ट कर ले, टाइप करेंगे मत क्योंकि टाइप करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, टाइप करते भी है तो ऑटो सिलेक्शन में से दिखिएगा। यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू 50 और यहाँ पे हम देते हैं देन, और फिर यहाँ पे देते हैं कि क्वांटिटी। अब देखिए आप खुद से लिख रहे हैं तो आप लिख के छोड़िएगा नहीं, क्योंकि आप छोड़िएगा तो दिक्कत हो जाएगी, वो उसको रीड नहीं करेगा। आपको टैब से सिलेक्ट करना होगा, तो इस फॉर्मेट में आना चाहिए।
is multiply by ten. अभी भी एरर दिखा रहा है क्योंकि इसके अंदर आपको एल्स देना ज़रूरी है। अगर आप एल्स नहीं दीजिएगा तो आपका रिजल्ट शो ही नहीं करेगा, आपको एरर देगा। तो नॉर्मल Excel की इसकी तरह नहीं है कि आपने बस एक कंडीशन दे दिया और बाकी जगहों पे फॉल्स आ जाएगा, यहाँ पे आपको एल्स देना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे एल्स दे दिया। आप देखिए कि आपको हर क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करके यहाँ पे आपके सामने दे दिया। अब बात करते हैं क्या इसमें हम और चीज़ें भी कर सकते हैं, जैसे कि और लगा सकते हैं या एंड लगा सकते हैं। मैं मैं चाहता हूँ कि जो ग्रेटर देन जो 80 टू 50 के बीच में है, 80 टू 50 के बीच में है, मुझे इसके अंदर कंडीशन देना है। तो यहाँ भी आप इसके अंदर देखिए क्या लगा सकते हैं, आप यहाँ पे एंड लगा दीजिए और एंड में सेम क्वांटिटी लेकिन स्क्वायर ब्रैकेट में, स्क्वायर ब्रैकेट में Q T Y quantity is less than equal to 80। अब एंटर प्रेस कीजिए। यहाँ पे एरर आया क्योंकि इस क्वांटिटी को इसने रीड नहीं किया। एक मिनट इसकी स्पेलिंग को मैं सही करता हूँ, क्यू को कैपिटल में। हम्म, अब देखिए ले लिया। तो केस सेंसिटिव होता है, कैपिटल स्मॉल का चक्कर होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके रिजल्ट आ गया। तो इस तरह से इसमें एंड लगा सकते हैं। अब चलिए एंड का कुछ और एग्जांपल हम दिखाते हैं। मैं यहाँ से जो कॉलन है उसको रख लेते हैं। अब यहाँ हमारे पास मान लीजिए data है। अब data में अब यहाँ पे क्या है, दिल्ली है, नोएडा है और जीजीएन है। अब चाहते हैं कि तीन सिटी अगर आता है तो मुझे इन हाउस देना है, अदरवाइज यहाँ क्या करना है, इन हाउस देना, नहीं तो हमें आउटसाइड देना है या मार्केट देना है। तो तीन मेरा इन हाउस सिटी है। इसमें क्या करेंगे, तो चलिए हम कस्टम में आते हैं और यहाँ पे टाइप हम सर्च कर देते हैं और यहाँ पे कंडीशन देते हैं कि इफ, इफ में हमने यहाँ से आ, सिटी को सर्च कर लिया कि सिटी इक्वल टू दिल्ली। उसके बाद फिर मैंने और दिया, फिर अगेन सिटी को इंसर्ट किया इक्वल टू नोएडा, फिर अगेन मैं यहाँ पे और दिया और यहाँ पे हम वापस सिटी को सर्च करते हैं और बोलते हैं इक्वल टू जीजीएन, जी को थोड़ा कैपिटल कर देते हैं, हाँ, जीजीएन। उसके बाद हम यहाँ पे लिखते हैं then, then, then के बाद हम करते हैं सिंपल कि शो हो इन हाउस।
और फिर यहाँ पे देते हैं एल्स, एल्स में देते हैं शो हो मार्केट, मार्केट। अब मैं यहाँ पे ओके करता हूँ, साइंटेक्स एरर नहीं है, ओके करता हूँ। यहाँ देखिए आ गया। तो आप यहाँ पे एंड और और को इसी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तीन चीज़ें इसमें बताया मैंने, मैंने बताया कि नेस्टेड इसमें, अ, लॉजिकल ऑपरेटर कैसे इस्तेमाल करेंगे, इसमें हम एंड का इस्तेमाल कैसे करेंगे और इसमें हम और का इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो इसकी प्रैक्टिस कीजिए, अगली वीडियोज में हम इससे आगे चीज़ों के बारे में बात करेंगे। Thank you.